प्रारम्भिक्र गनित भाग दो आज मैं आपको बताऊंगा कि भार्तिय संख्या पंधति क्या होती है हम संख्याओं को कैसे बोलते और लिखते हैं तो सबसे पहला आज का जो हमारा टोपिक रहेगा वह है भार्तिय संख्या पंधति बच्चो मैं आपको जानकारी जूँ कि आपको तीन प्रकार की संख्या पंधतियां पढ़ने को मिलेगी एक भार्तिय संख्या पंधति इंडियन नंबर सिस्टम दो इंटरनेशनल नंबर सिस्टम और तीन रोमन नंबर सिस्टम हम यहां पर आपको केवल भार्तिय संख्या पंधति इसलिए बता रहे हैं कि हमारे देश की जो परमा है और हमारे श्री में जो गणितिक्य हुए है जिनका ब्रेन यानि की मस्तिस्क शार्प रहा है वो उसके पीछे कोई न कोई लोजिक काम करता है पहले हम अपने देश में जो सिस्टम अडॉप्त किया जाता है अपनाया जाता है हम पहले उसे सीखे और जब वो सीख लेंगे तो फिर उसके बाद में हम चाहे जो नंबर सिस्टम हो उसे सीखे नंबर सिस्टम हमें संख्या के अंक के मान के बारे में बताता है वह किस स्थान पर है जैसे इकाई है एक दहाई है दस ये दो अंक की संख्या हुई शेकड़ा है सो तीर नंकों की संख्या बन में बदल गई हजार चार अंकों की संख्या बन गई और इसे परकार अंकों की संख्या आख खाह रकार वसक된 अंक की संख्या वस्युक्या आख आख़ रस्टाइ करोल दस करोल ले करोल अभी आपको यहां तक याद कर लेना चाहिए lower classes के लिए हमारे व्योहार में, टेक्टिस में हमारे देनी चीवन में भी यहीं तक लगभग हमसे संख्या लिखने, पढ़ने को कहा जाता है मतलब इसका यह है नहीं है कि दस करोड के बाद में संख्या नहीं होती है अरग, दस अरग, नीज, दस नीज, पदम, दस पदम, शंख, और दस शंख तो आपको कई हिंदी गनित के किताबों में, जो गनित हिंदी में लिखी हुई है और भारतिय संख्या पद्धत्ती का हवाला उसमें दिया गया है तो आपको दस शंख तक लिखा हुआ मिलेगा अभी आप यह देखिए, यहां पर विशेश्ता यह है कि आपको संख्या को राइट से लेट, दाहिने से बाएं पढ़ना पढ़ेता यह तो चलो एक ही मान है, इकाई का मान है लेकिन यहां से पढ़ेंगे, तो इकाई, दाहाई, एसे पढ़ेंगे फिर अभी संख्या है, इकाई, दाहाई, सेक्रा तो दाहिने से बाएं हुआ इकाई, दाहाई, सेक्रा, हजार, दाहिने से बाएं हुआ नीचे चलते हैं एकाई, दहाई, सेकड़ा, हजार, 10 हजार, लाख, दसलाख, करोर और 10 करोड तो दहिने से बाइन की आप पढ़ेंगे लेकिन जिस समय लिखेंगे उस समय आप बाइन से दहिने लिखेंगे दहिने से बाइन नहीं लिख सकते तो बोलना यानि कि उसको कितना लिखा हुआ है यह जानने के लिए दाहिने से बाएं और लिखते समय जो संख्या आपको लिखनी है वो बाएं से दाहिने लिखेंगे भारतिय संख्या पधति की एक विषेस्ता संख्या लिखने की एक और समझ लीजिए वह यह है कि देखो तीन जीरो के बाद में ये कॉमा लगा हुआ है ये कॉमा है दस हजार में तीन जिरो के बाद में फिर कोमा है राई से लेक्ट में लेकिन जैसे ही हमने एक लाख लिखा तो तीन जिरो के बाद में तो कोमा लगाया फिर उसके बाद में दो जिरो छोड़ कर भी वापस कोमा लगाया यहां जब हम देख रहे हैं 10 करोड पर तो 3 जीलों के बाद में कोमा फिर 2 जीलों के बाद में कोमा फिर 2 जीलों के बाद में कोमा और 2 जीलों के बाद में कोमा यह इसकी पहचान है जब कोमा इस क्रम में इस ओडर में लगाया जाता है संख्या में तो कहने की अवश्यक्ता नहीं है आप कह सकते हैं कि वह है भारतिय संख्या पध्धती के अनुसार लिखी खुई संख्या है जिसे इकाई दहाई सेंट्रा हजार दसजार लाख दसलाख कर करोड इस तरह से पढ़ना पड़ेगा unternational number system में तीन-तीन अनकों के बाद में कोमा लगता है और वहां पर आपको million, 10 million, 100 million, billions इस तरीके से आपको पढ़ना पढ़ता है हम यहां Unternational number system अब आगे बढ़ते हैं जब शुरू में आप पढ़ते हो तो आपको संख्याओं को जो अंकों में दी गई है उसे शब्दों में और शब्दों में दी गई संख्या को अंकों में लिखवाया जाता है हर जीज के पीछे कोई न कोई कारण होता है जब भी कोई सरकारी दोक्यूमेंट कागजात तयार होते हैं जब भी आप बेंक चेक बुक में रकम अमाउंट लिखते हैं तो एसी इस्टिती में अंक के साथ साथ आपको शब्दों में भी वह संख्या लिखनी पड़ती है यही नहीं बल्कि जब आप परिच्षा देने जाते हैं ओपी पर अपना रोल नंबर लिखते हैं तो सेकेंडरी हायर सेकेंडरी और उपर की कख्षाओं के अंदर आपको अंको के साथ साथ शब्दों में भी अपना रोल नंबर लिखना होता है तो अभी हम ले रहे हैं कि मिन्न लिखित, यह क्यों सन है अपना, मिन्न लिखित संख्याओं को शब्दों में लिखिये तो पहला सवाल जैसे हमें दिया इनोंने और यह दिया वन कोमा जीरो वन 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 अब जैसे यह हमें दिया हुआ है और हमसे कहा कि इसे आख वो शब्दों में लिखिये जाए हम दही में से बाएं पढ़ेंगे इकाई, दहाई, सेंक्रा, हजार, दस हजार और लाग तो एक भाग यह लाग का हुआ जहां एक लिखा हुआ है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा इसका आंसर हो जाएगा एक लाग अब दूसरा भाग इसका यह है इकाई, दहाई, सेंक्रा, हजार, दस हजार तो दस हजार में तो जिरो लिखा हुआ है तो यह तो इकाई, दहाई, सेंक्रा, हजार में एक लिखा हुआ है एक हजार फिर पीसरा भाग यह होगा इकाई दहाई सेखड़ा तो एक सो ग्यार है एक सो ग्यार है यह हमारा आंसर हो गया इसका चलो दूसरा क्योशन देखते हैं 3, 2, 2, 5, 6, 0, 5 मालो यह है तो यहां यह कोमा के इसाफ से आप इस तरीके से भी सुरू सुरू के अंदर इसके पार्टिसन भाग कर सकते है पढ़ेंगे इदर से इकाई, धाई, सेखड़ा हजार, दस अजार लाख, दस लाख तो दस लाख में एक साथ बोलेंगे आंसर क्या रहा है कि इसका आंसर हो गया यहां पर आए, इकाई, धाई, सेखड़ा, हजार, दस हजार पचीस यहां पर या तो पचीस ऐसे लिखेंगे या डबग चाहेगा पचीस, पचीस, हजार फिर यह छट्सो, छट्सो पांच यह इस्तांस होगे, एक जोसन और करते हैं अपन दस, तकीस, एकतीस, दोसो, पिक्का तो यह बनावना, इकाई, दहाई, सेखड़ा, हजार, दस हजार, लाग, दस लाग, करोड, दस करोड तो इसका आंसर हम क्या लिखेंगे, आंसर लिखेंगे, दस का दस करोड हो गया दस करोर, इकतीस, लाग, इकतीस, हजार, दो सोर, इकत्या वन, तो यह था अपना संख्याओं को शब्दों में कैसे लिखेंगे, आप भर पर अधिक से अधिक प्रेक्टिस कीजिएगा, पूरे बोर्ड को देख लिजिएगा किस तरी के से लिखा हुआ है, स्क्रीम शोड ले सकते हैं आप, अब इसके बाद में एक सवाल और बनता है आपको, संख्याओं को अंकों में लिखिये, अंकों में लिखना है, कैसे जैसे पहला क्योंचन है आपका, दो लाग दो हजार तो इसका आंसर होगा, पिकाई, दहाई, सेक्रा, हजार, दस हजार, और ये लाग, ये एक तरीका रहेगा आपका, सुरू सुरू में फिर आपको आदत पढ़ जाएगी, पिकाई, धाई, सेक्रा, हजार, दस हजार लाग, दो लाग, दो हजार, तो बाती कुछ भी नहीं है, तो बाती जगे पर आपको जीरो लगाते, दूसरा क्योंचन है, एक लाख एक हजार एक सो एक इसे दिखना है उनको में अनको में लिखने के लिए एक लाख तक है ये तो हम यहाँ से शुरूप रएगे एकाई धाई सेंकडा हजार दस हजार और ये लाख लाख में कितना है एक लाख हजार में कितना है एक हजार एकाई धाई सेंकडा हजार एक हजार एक सो 21,2 सेंकडा 101 और 111 अब ये खाली जगर है गई तो मैं 0 भर दीजिए आप तो 11,101 एक सवाल और देखिएगा आप 20,202 20,202 तो इकाई किसका आणसर होगा दहाई सेंकडा कॉमा लगाया हजार दस हजार फिर कॉमा लगाया लाग और ये खाला 20 लाग ये 20 लाग होगे 211,2 सेंकडा 200 होगे 2 ये 2 भी होगे बाकी जगे सुन्ने भर दीजिए ये 0 ये 0 ये 0 ये 0 इस तरह से आज हमने आपको बताया भार्तिय संख्या पधर्थती 10 करोड तक किस तरह से पढ़ी और लिखी जाती है संख्याओं को शब्दों में कैसे लिखते हैं संख्याओं को अंकों में कैसे लिखते हैं बच्चों आपके साथ यदि आपके पेरेंट्स बेठे हो तो मैं आपको यह जानकारी देना चाहूंगा इसे आप एक इजी वे सरन रूप में नहीं ले मैं अपनी तरफ से पूरी कोशीश करूंगा कि वर्तमान समय में हमारे देश में हमारे स्टुडेंट्स का गणित्स से जो रुझान कम हो गया है जोड बाकी गुणा भाग वर्ग वर्ग मूल घन घन मूल लाभानी सरल ब्याज चक्रवर्दी ब्याज समय काम मजदूरी आधी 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 अंक गणित के एलजेब्रा के जोमेट्री के अटिगनोमेट्री के बहुत सी चीजे उनको एसा लगता है कि बच्चे अपने आपको ये समझते है कि उन्हें काले पानी की जेल हो गई है और गणित विशे उनके लिए एक डरावना सपना है जिसको देख कर पसीने छुट जाते है मैं आपसे यही कहूंगा कि यदि आप जो मैंने ये सिरीज शुरू करी है यदि आप पूरा देखेंगे लगातार देखेंगे तो आपके बच्चों की गणित काफी इंपूर होगी काफी सुधार होगा लेकिन यहां मा सरस्वती का जो दोहा है पूरा पूरा खर लागू होता है जोंजों खर्चे क्यों त्यों बढ़े बिन खर्चे घटिजात सरस्वती के भंडार की बड़ी अपूर उबात कहने का मतलब है मैंने तो दो दो तीन तीन इजामपल्स दिये लेकिन आप घर पर रफ पागज रफ कोपी स्लेक पैन पैंसिल कुछ भी लीजिए और आपका नियम होना चाहिए कम से कम मुझे एक घंटा रोज गणित का अध्यास करना है पीश्वर आपकी मदद करे बेस्ट अपना अध्यास करना है